Hello friend, welcome back. मैं हूं मानिक पाइक और मैं आपको स्वागत करता हूं Google ads training class in Hindi में, जहां पर आपको गूगल adwords जो ppc क्लास है ये आपको स्टेप बाय स्टेप सीखने को मिलेंगे। और आज का जो मेन टॉपिक है, कैसे आप ऑडियंस को नैरो डाउन कर सकते हो। फ्रेंड, कोई भी एक एड कैंपेन चलाने से पहले आपको ऑडियंस नॉलेज बहुत ज़्यादा और बेहतर नॉलेज होना चाहिए, नहीं तो आप ये एड कैंपेन तो चला लेंगे और आपका एड भी अप्रूव हो जाएगा, पर यहाँ पर आप ज़्यादातर ज़्यादा कुछ स्पेसिफिक जो ऑडियंस है, जो एग्जैक्टली आपको परफेक्ट बिजनेस के लिए जो क्लिक चाहिए वो आप समझ नहीं पाएंगे। फॉर एग्जांपल, आपने एक एड कैंपेन चला दिया और बड़ा एक ऑडियंस ले लिया, पर आपको ये समझ नहीं पा रहे कि ऑडियंस जो है वो कौन सा लोगों को आपको ऐड दिखाना चाहिए। मैंने ये जो मतलब जो क्या कहते हैं, ये जो एग्जांपल मैंने पहले भी बहुत बार बोल चुका हूँ कि अगर आप एक बीएमडब्ल्यू बिजनेस चाहते हो तो जो सिटी लोग हैं, जहां पर लोग अमीर लोग रहते हैं, वहां पर आपको बेचना बहुत आसान हो जाएगा। अगर वही बीएमडब्ल्यू लेकर कोई जैसे लोकल मार्केट में जाएंगे जहां पर लोगों का अर्निंग कम है, वहां पर आप बेचने के लिए कोशिश करेंगे या गांव में चले जाएंगे तो बीएमडब्ल्यू खरीदने के लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि वहां पर जो जो मनी कंडीशन है वो थोड़ा सा खराब है। तो इसके लिए क्या होता है, वो मतलब बीएमडब्ल्यू खरीदने से प्रॉब्लम हो जाता है। तो इसीलिए ऑडियंस भी आपको नॉलेज होना चाहिए। आप जो बिजनेस करना चाहते हो वही हिसाब के आपको ये ये जान, जानकारी लेना होगा कि आप ऑडियंस को कैसे इस्तेमाल कर सकते हो और ऑडियंस जो है ये नैरो डाउन करने के लिए आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज आप यहाँ पर सीख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर थोड़ा सा ऑडियंस नैरो डाउन हम कैसे करेंगे ये थोड़ा सा हम देखेंगे। तो फ्रेंड, आप जानते हो कि ऑडियंस नैरो डाउन जो है, आप एक तो ऑडियंस को नैरो डाउन कर सकते हो। फॉर एग्जांपल कैसे करेंगे, एक तो आपको लोकेशन के हिसाब से करेंगे, location L O C A T I O N, location के हिसाब से आप नैरो डाउन कर सकते हो, ठीक है, एक नंबर। और दो नंबर पॉइंट, आप कीवर्ड की तरफ से आप जो आपको ऑडियंस है वो आप नैरो डाउन कर सकते हो, राइट फ्रेंड। और एक है कि आपका जो एड चल रहे वो पोजीशन और आपका जो सर्विसेज है वो हिसाब से आप नैरो डाउन कर सकते हो। पर बेसिकली दो चीज के अंदर आपको ये नैरो डाउन होता है, जैसे फॉर एग्जांपल लोकेशन के अंदर और कीवर्ड के अंदर। लोकेशन अंदर लोकेशन के अंदर भी आप और भी आप नैरो डाउन कर सकते हो, जैसे for example government employ, private sector के जॉब करने वाला है, सॉफ्टवेयर से डेवलप के अंदर जो काम करते हैं, या जो आ, मतलब क्या बोले इंश्योरेंस के अंदर जो काम करते हैं, जो यूट्यूबर है, जो अलग अलग टाइप के आप वो लोकेशन के हिसाब से आप और भी उसका साथ साथ आप नैरो डाउन कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर और एक बनता है कि उसका प्रोफेशनल के ऊपर होता है, राइट। तो आप P R O F O S A N L professional. Friend हो सकते हैं कि मेरा स्पेलिंग खराब है तो कोई बात नहीं, तो प्रोफेशनल जो उसका है मतलब उसका जो कैटेगरी वाइज, तो मैं यहाँ पर कैटेगरी वाइज मैं उसका नैरो डाउन कर सकता हूँ। तो तीनों चीज के अंदर आपको नैरो डाउन करना है। फ्रेंड ये वीडियो पूरा देखिए, नहीं तो आप एड कैंपेन कैसे चलाएंगे, आपको ऑडियंस का नॉलेज नहीं होगा तो फिर। तो ये नैरो डाउन हम कैसे कर सकते हैं, थोड़ा सा हम यहाँ पर एग्जाम्पल के द्वारा मैं जल्दी से जल्दी मैं दिखा रहा हूँ। तो फ्रेंड चलिए यहाँ पर मैंने एक एड कैंपेन चलाना चाहता हूँ और इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो मैं आपको लोकेशन के हिसाब से मैं आपको नैरो डाउन करना सिखा रहा हूँ, राइट। तो मेरा जो मेन टॉपिक है लोकेशन, और लोकेशन के कैंपेन के हिसाब से मैंने एक एड कैंपेन क्रिएट करा और यहाँ पर मैंने क्रिएट गोल और यहाँ पर मैंने कोई एक सास एड के लिए मैंने सिलेक्ट किया और इसके बाद मैंने एक वेबसाइट क्लिक करना चाहता हूँ और फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर example dot com E X M P L E, ठीक है फ्रेंड। तो मैं एग्जाम्पल के द्वारा एक एड कैंपेन मैंने रखा हूँ और ये मैंने कंटिन्यू कर दिया और कंटिन्यू करने के बाद मेरा सामने जो डैशबोर्ड आ जाएगा वहां पर भी मैं नैरो डाउन कर सकता हूँ। फ्रेंड नैरो डाउन करने की यहाँ पर जो लोकेशन है, जैसे फॉर एग्जांपल आप ऑडियंस को नैरो डाउन करने के लिए आपको क्या कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया लोकेशन ले सकते हैं, राइट। तो आप इंडिया लोकेशन ले लिए, I N D I India, तो ये आपको ऑडियंस नैरो डाउन हो गया, मतलब सारे दुनिया को चला सकते हैं। अगर इंडिया के अंदर अगर आप पुणे सिलेक्ट करेंगे तो ये पुणे भी आपको सिलेक्ट हो जाएगा, राइट। तो फ्रेंड ये इंडिया टारगेट है, इसके अंदर आप सिर्फ ओनली फॉर पुणे लिखेंगे तो ये ऑडियंस और भी नैरो डाउन हो जाएगा। अगर पुणे सिटी आप कर देंगे उसके अंदर और भी कोई गांव है, जैसे फॉर एग्जांपल मान के चले पुआ पुआपुर, राइट। तो मैंने एक नाम दिया पुआपुर, राइट। तो ये अब मैं हटा देंगे तो और भी ऑडियंस आपको आ, मतलब कम हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर इंडिया लिख सकता था, तो इंडिया एक बड़ा ऑडियंस है, इसके साथ मैंने और नैरो डाउन करो पुणे, पुणे भी नैरो डाउन के है। तो ऐसे करके लोकेशन जितना छोटा करेंगे तो लोकेशन के हिसाब से आपको ऑडियंस भी छोटा हो जाएगा और आपका एड जो क्लिक है उसका हिसाब से भी आपको ऑडियंस नैरो डाउन हो जाएगा। फ्रेंड अगर ये सारे लॉजिक अगर आप करेंगे, फॉर एग्जांपल आपने एक क्लिक किया और आपको लगता है कि मैं पूरा ऑल ओवर इंडिया क्लिक करूंगा तो ये आप रख सकते हैं, राइट। इंडिया रखने के बाद अगर आप कोई लिखते हैं कि P S C K R S packers service A C R V I C S services in, अगर ये पुणे लिखेंगे तो एग्जैक्टली आपको जो कीवर्ड है, राइट, तो ये ऑडियंस के हिसाब से आपको नैरो डाउन हो चुका है, राइट। ये इंडिया के अगर कोई भी पैकेज सर्विसेज पुणे लिखता है तो ओनली फॉर पुणे के लिए ये शो हो जाते हैं, नहीं तो कोई इंडिया का बाहर भी अगर कोई पुणे लिखता है तो ये भी हो जाता है। तो फ्रेंड यहाँ तक भी आप नैरो डाउन कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं और भी कुछ दिखा रहा हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल आपने देखा कि पुणे महाराष्ट्र अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो वो भी आप नैरो डाउन कर सकते हैं। ऑडियंस के हिसाब से अगर आप गूगल माई बिजनेस पेज जैसे होता है गूगल माई बिजनेस पेज भी आप अगर जोड़ना चाहते हो तो ये भी आप कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आप चाहते हो कि मैं रेडियस के हिसाब से मैं कुछ करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर रेडियस कर दीजिए और रेडियस करने के बाद अगर आपको पास गूगल माई बिजनेस पेज है तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं मेरा जो बिजनेस पोजीशन है ट्वेंटी मिलीमीटर किमी या फिफ्टी किमी तक भी आप ऐसे करके भी आप आपका ऑडियंस जो है वो आप नैरो डाउन कर सकते हो। तो पुणे महाराष्ट्र के अंदर आपको गूगल में बिजनेस पेज रहेगा तो ये हिसाब से आप ये नैरो डाउन कर सकते हो। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पर देखा है कि आप ऑडियंस कैसे नैरो डाउन कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप चाहते हो कि ओनली फॉर जो पुणे लिखते हैं, जैसे for example packers and mobile service in Pune, तो जो लोग एग्जैक्टली पुणे के अंदर है, राइट, पुणे के बाहर नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं हैदराबाद से बैठे हूँ और हैदराबाद के मैं बैठ के मैं लिख रहा हूँ पैकर्स मोबाइल सर्विसेज इन पुणे, तो मैं पुणे से बाहर हूँ और मैं इंटरेस्टेड दिखा रहा हूँ पुणे के अंदर, तो ये एक्चुअली पुणे टारगेट के बाहर है। तो अगर आप सिर्फ के सिर्फ चाहते हैं कि मेरा जो टारगेट लोकेशन है वही लोकेशन के अगर कोई सर्च करे तो जरूर करे, तो people search for your target location, तो ये क्लिक करके भी आप नैरो डाउन कर सकते हो आपका ऑडियंस की, राइट। तो ये टारगेट है। फ्रेंड अगर आप चाहते हो कि people your exclude location in your exclude, तो आप चाहते हो तो people in who are interested in your location exclude, तो ऐसा करके भी आप ले सकते हो। फ्रेंड ये तो चला गया। अगर आप लैंग्वेज के हिसाब से अगर नैरो डाउन करना चाहते हो आपका ऑडियंस, तो आप लैंग्वेज के हिसाब से आपका जो ऑडियंस है वो आप नैरो डाउन कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इंग्लिश हटा दूंगा तो ऑल लैंग्वेज के टाइप के जो है वो कर सकते हैं। तो मान के चलिए इंडिया के अंदर बहुत सारे लोग जो है वो ऑलरेडी अलग अलग टाइप के लैंग्वेज यूज करते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल तमिल, तेलुगु, मतलब तेलुगु लैंग्वेज है, मराठा है, पंजाबी है, जैसे हिंदी है, बंगाली है, उड़िया है, तो ऐसे टाइप की जो लोग है वो आपको ये तरीके से बात करते हैं। फ्रेंड यहाँ पर जो लैंग्वेज के हिसाब से आपने जो नैरो डाउन उन्होंने कर लिया, और इसके हिसाब से अगर आप चाहते हो कि हाँ मैं ऑडियंस के कुछ प्रोफेशनल जो काम करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्कूल जॉब, जैसे गवर्नमेंट जी ओ वी आर, तो मैं गवर्नमेंट में यहाँ पर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी आपको गवर्नमेंट एंड पब्लिक सेक्टर में जो जॉब करते हैं इसी हिसाब से भी आप आपका ऑडियंस नैरो डाउन कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये आपको समझ में आ गया है कि ये सारे चीज करने के लिए आपको कैसे एक नैरो डाउन आप कर सकते हो, और इसके हिसाब से अगर आप कीवर्ड भी इनपुट करेंगे तो आपको ऑडियंस नैरो डाउन हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ तक आपको पूरा डिटेल्स क्लियर हो चुका है कि गूगल एड्स कैंपेन चलाने से पहले आपको टारगेट जो है वो पहले ठीक करना होगा, आपको जो लोकेशन है वो पहले ठीक करना होगा, आपको जो टारगेट कैटेगरी है, फॉर एग्जांपल कोई गवर्नमेंट जॉब करता है, कोई प्राइवेट जॉब करते हैं, तो ये सारे लोगों को बाद में अगर आपको ऑडियंस का नॉलेज हो जाएगा तो आई थिंक आप एक बेहतर से बेहतर एड कैंपेन चला पाएंगे। फ्रेंड मैं एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर होने के नाते मैं यहाँ पर गूगल एड्स की ट्यूटोरियल तो वीडियो में बनाता ही रहता हूँ और ये पार्ट वीडियो आपको मिलते रहता है। अगर आप प्रोफेशनली एक गूगल एड्स पीपीसी एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो मैं आपको सजेशन करूंगा, मेरा साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको बिजनेस के लिए हेल्प चाहिए तो प्लीज यहाँ पर जो नंबर दिख रहे हैं नंबर से कॉल करके या व्हाट्सएप करके मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। Thank you so much friend, अपनी इंपॉर्टेंट टाइम यहाँ पर दिए, इसलिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नए एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।